साथियों, काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी के साथ साझा करने वाला हूँ। स्पेशली ये मैसेज उन लोगों के लिए है जो कि समय से पूर्व, यानी जैसे कि कोई एक एम्प्लॉय है वो कंपनी छोड़ता है और वो समय से पहले जो है आ, अपना PF निकाल लेता है। समय से पहले कहने का यहाँ पर तात्पर्य ये है कि वो रिटायरमेंट से पहले। कई बार देखा गया है कि जब एक एम्प्लॉय दूसरी कंपनी में मूव करता है तो वो अपना PF जो है पिछली कंपनी से निकाल लेता है। आज हम आपको बताने वाले हैं कि उसके क्या ड्राबैक्स होते हैं, किस प्रकार से आप खुद के पैर पे एक तरह से कुल्हाड़ी मार रहे हो, आपको कितना बड़ा घाटा हो जाता है इस छोटी सी गलती की वजह से। और हालांकि मैं आपको बताता चलूं कि EPFO ने खुद भी ऑप्शन दिया हुआ है कि कुछ जैसे कि आपको कोई आवश्यकता है घर वगैरह के लिए, बच्चों की पढ़ाई के लिए, शादी ब्याह के लिए, तो आप इस तरह के ऑप्शंस के ज़रिए पैसा निकाल सकते हैं। ये आपको अलाउ करता है EPFO. उसके बाद उसके बाद भी काफ़ी लोग जो ऐसे होते हैं जो कि बिना किसी आवश्यकता के ही EPF से अपना पैसा निकाल लेते हैं। तो उसकी क्या कमियां होती हैं और उन्हें उसे लॉन्ग टर्म में किस प्रकार से जो है उनका उसको बहुत बड़ा घाटा होता है, वो इस वीडियो में समझने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा दोस्तों, इस पर इस चैनल को अगर अभी तक आपने Subscribe नहीं किया हुआ है तो नीचे के रेड बटन को प्रेस करके Subscribe करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को Share करिएगा ताकि अधिक से अधिक इन्फॉर्मेशन लोगों तक पहुँच सके, सही जानकारी सभी को मिल सके। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं खबर की तरफ। समय से पूर्व पैसा निकालना आपके लिए घाटे का सौदा साबित हो सकता है। यह करना कहीं ना कहीं जो है आपकी बचत के ऊपर एक बहुत बड़ा प्रहार रहता है। आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों, तो चलिए आज इस, इस वीडियो में हम लोग समझते हैं इस चीज़ को। सामान्य तौर पर देखा गया है कि निजी क्षेत्र के कर्मचारी प्रत्येक दो तीन, दो तीन में कंपनियों और नौकरी बदल लेते हैं। कई बार वे तुरंत नई नौकरी पा जाते हैं तो कई बार उन्हें कुछ महीनों का इंतजार करना पड़ता है। इस बीच वे अक्सर एक गलती करते हैं जिसे लेकर बाद में पछतावा होता है। वह यह है कि नौकरी बदलते ही PF का पैसा निकाल लेते हैं। निजी क्षेत्र के कर्मचारियों में अक्सर नौकरी बदलने के साथ ही PF पैसा निकालने की आदत होती है। कुछ लोग सख्त आवश्यकता के समय इसे निकालते हैं तो कुछ ऐसे भी निकाल लेते हैं, ऐसे ही निकाल लेते हैं। PF खाते की राशि को अधिकांश लोगों को भविष्य में मिलने वाली सुरक्षित राशि के तौर पर जमा रखते हैं। अगर बीच में मजबूरी के कारण आपके पैसे निकालने हो तो उसके लिए आप अपनी केवाईसी अपडेट होना चाहिए, बेहद ज़रूरी है। लेकिन शायद आप नहीं जानते होंगे समय से पूर्व PF खाते से पैसा निकालना आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है। ऐसा करना घाटे का सौदा रहता है। आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों है, तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा। नौकरी बदलने के साथ समय पूर्व पिछली कंपनी में PF खाते का पूरा पैसा निकालना आपके लिए घाटे का सौदा है। इसके इससे आपके द्वारा नौकरी के दौरान सैलरी का एक अंश जो है भविष्य निधि में जमा की गई है, वह एक ही बार में खत्म हो जाएगी। PF का पैसा आपकी बचत का ऐसा होता है कि इसे निकालने से आपकी पेंशन की निरंतर निरंतरता भी नहीं बन पाती है। सवाल उठता है कि आखिर करें क्या? PF खाते का पैसा निकालने से बेहतर है कि आप अपने पुराने PF खाते को नई कंपनी के PF खाते से लिंक करा लें। ऐसा आप जब भी नौकरी बदलें तो उसके साथ कर सकते हैं। वहीं अगर सेवानिवृत्ति के बाद भी अगर आपको PF के पैसे की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है तो कुछ और साल के लिए PF पैसे उसी खाते में छोड़ सकते हैं। PF पर तीन साल तक मिलेगा ब्याज। फ़ायदे की बात यह है कि आपकी सेवानिवृत्ति के बाद भी तीन साल तक PF खाते में जमा रकम पर ब्याज मिलता रहता है। तो अगर आपने तीन साल तक पैसे नहीं निकाले तो आपको उसका ब्याज भी मिलेगा, क्योंकि तीन साल तक नई रकम जमा नहीं होने पर भी PF खाते को निष्क्रियता माना जाता है। सवाल उठता है कि PF का पैसा कब कब निकाल सकते हैं। सामान्य तौर पर PF खाते का पैसा सेवानिवृत्त के तीन साल बाद निकाला, निकालना चाहिए यदि फ़ायदेमंद होता है। हालांकि अधिक, अत्यधिक आवश्यक होने पर इसे बीच में निकाल, निकाला जा सकता है। जैसे यदि व्यक्ति दो माह तक बेरोजगार है या नौकरी छोड़ दे, दो माह हो गए हैं और उसे पैसे की ज़रूरत है तो वह PF का पूरा पैसा निकाल सकता है। वहीं नौकरी छोड़ने के एक माह के बाद पचहत्तर फीसदी पैसा निकाल सकता है। वहीं दस साल से कम नौकरी का समय है तो पेंशन का भी पूरा पैसा निकाल सकता है, जबकि सामान्यतः PF का पूरा पैसा सेवानिवृत्ति के बाद ही निकाला जा सकता है। EPFO ने आप सभी को एक ऑप्शन दे रखा है कि कोविड के दौरान यानी कोरोना के दौरान अगर आपने पैसा निकाला है तो ज़रूरत पड़ी पैसे की तो क्या करें। कोरोना महामारी के प्रकोप को देखते हुए EPFO ने कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने कोविड नाइन्टीन एडवांस स्कीम शुरू की है। इस योजना के तहत आप PF खाते से तीन माह के वेतन के बराबर राशि निकाल सकते हैं। हालांकि इस योजना का लाभ बहुत अधिक आवश्यकताओं पड़ने पर ही उठाना चाहिए, क्योंकि PF खाते से पैसा निकलने के बाद आपके सेवानिवृत्त पर मिलने वाली राशि को बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ता है। इस बात को आप समझें कि अगर आप PF से पैसा निकाल लेते हैं, जो आप सेवानिवृत्त होते हैं, तो कहीं ना कहीं उसका इम्पैक्ट जो है आपके पेंशन के ऊपर पड़ता है, कहीं ना कहीं उसका इम्पैक्ट जो है आपको एक मुफ्त मिलने वाली राशि के ऊपर पड़ता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी थी, तो इस वजह से मैं आप सभी के साथ साझा करना चाहूँगा कि बताना चाहूँगा कि PF का पैसा बहुत इंपॉर्टेंट होने पर ही निकालें, अन्यथा ना ही निकालें। आशा करते हैं जानकारी पसंद आई होगी। राय कमेंट में ज़रूर दीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा, Subscribe कर लीजिएगा। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे अपने दोस्त, इस दोस्त को इजाज़त दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।